नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल learnTech galaxy पर। दोस्तों, आज हम लोग mechanical engineering सेक्शन में SPECIAL FILES के बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि नाम से ही प्रतीत हो रहा है कि स्पेशल हैं ये फाइलें, कुछ विशेष कार्यों के लिए इस्तेमाल की जाएंगी। तो इनके नाम है riffler file, millsaw file, crossing file, barrette file, tinkers file, rotary file. तो ये स्पेशल फाइलें हैं जो स्पेशल कार्य के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। दोस्तों, riffler file यहाँ पर जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है, कुछ तलवार जैसी आकृति की ये फाइलें हैं, तो इनको riffler फाइलें कहते हैं। These files are use for die sinking, engraving, jewellery work. These are available in different size, shapes with standard cuts. तो स्टैंडर्ड कट्स रहेंगे, सिंगल कट रहेगा, डबल कट रहेगा और डिफरेंट शेप्स में अवेलेबल रहेंगी। जैसे कि यहाँ पे रेक्टेंगुलर, ट्रायंगुलर और हाफ राउंड file दिखाई गई है। तो ये riffler files हैं हमारी। उसके बाद में है हमारे पास millsaw file. तो millsaw files are flat files with square और round edge. Commonly these files are used for sharpening wood working saws and available in single cut grade only. तो सिंगल कट ग्रेड्स में अवेलेबल रहती हैं millsaw file और ज़्यादातर इनका इस्तेमाल वुड वर्किंग सॉस वगैरह को शार्प करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, यहाँ पर crossing file का एक डायग्राम दिखाया गया है। This is also called fish back file. These files are replacement of half round file. These files are available in various curves. तो वेरियस कर्व्स में अवेलेबल रहती हैं और crossing file है तो और ये हाफ राउंड file का रिप्लेसमेंट है। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारे पास berrette file. These files have flat, flat teeth faced और flat, this files have flat teeth faced with triangular cross section, normally use for finishing और शार्प कॉर्नर्स। तो शार्प कॉर्नर्स के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसके बाद में दिखाई गई है ये tinkers file. ये बहुत ही स्पेशल file है। इसका इस्तेमाल जो ऑटोमोबाइल्स के अंदर जो बॉडी की पेंट्स उतारने के लिए या पॉलिशिंग करने के लिए या मटेरियल निकालने के लिए वहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। तो डेंटर्स द्वारा इस्तेमाल किया जाता है इसका। तो ये हैंडल लगा होता है इसके अंदर, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। तो ये tinkers file है। उसके बाद में है rotary file. दोस्तों, बहुत ही स्पेशल file है। इसका इस्तेमाल हम लोग मोटराइज मशीन से करते हैं। न्यूमेटिक मशीन हो सकती है या इलेक्ट्रिकल ऑपरेटेड हो सकती है। उसमें छोटा सा चक लगा रहेगा जिसमें जो rotary file का जो शैंक है वो सर्कुलर सेक्शन का रहेगा, जिसको हम लोग उसमें बांध लेंगे और जब उसको ऑपरेट करेंगे तो जो आगे वाला जो पोर्शन है, जो ये वाला पोर्शन है इसका, इस पर टीथ रहेंगे और इसका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। जो rotary files हैं वो डिफरेंट शेप्स में अवेलेबल रहती हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये सर्कुलर सेक्शन है, ये कोनिकल सेक्शन है और ये सिलेंड्रिकल सेक्शन है। तो इस प्रकार की rotary files अवेलेबल रहती हैं जिनका इस्तेमाल डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस के अंदर हम लोग मोटराइज मशीन के साथ में यूज़ करके कर सकते हैं।
उसके बाद में हमारे पास हैंड फाइलिंग मशीन के लिए जो फाइलें रहती हैं, इसमें आप देख पा रहे हैं कि फाइल्स रहेंगी और उसको मशीन में बांधने के लिए एक्सटेंशंस रहेंगे या होल्स रहेंगे, जिसके द्वारा हम लोग मशीन में इसको बाँध सकें या पकड़ सकें और उसके बाद में इसको इंटरनल या एक्सटर्नल वर्क के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। दोस्तों, आज हम लोगों ने SPECIAL FILES के बारे में बात की, जिसमें riffler files, millsaw file, crossing file, barrette file, tinkers file और rotary files थी। दोस्तों, इस तरह की वीडियोज़ हम लोग लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल पर। धन्यवाद।